कुत्तों को पालने के लिए इंसानों में काफ़ी उत्सुकता होती है, लेकिन कई बार आवारा कुत्ते लोगों पर घातक हमले कर देते हैं। प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले इंदौर में भी लगातार आवारा कुत्तों की संख्या में वृद्धि हो रही है। ऐसे में नगर निगम इंदौर द्वारा इन आवारा कुत्तों की संख्या को नियंत्रण करने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं।
आवारा श्वानों को लेकर मैं एमपी की बात करूँ या पूरे कंट्री की भी अगर बात करूँ तो जो काम इंदौर शहर में हो रहा है, ये काम कहीं पर भी नहीं हो रहा है, क्योंकि हमने दो दो एजेंसी हायर कर रखी है और as per S O P, as per A W B guideline, as per dog rule two thousand one और माननीय हाई कोर्ट और माननीय सुप्रीम कोर्ट की जो दिशा निर्देश जो हमको मिले हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ नसबंदी करने के आदेश हैं उसमें। और हमने इसके लिए एक नहीं बल्कि दो दो एजेंसियों को हायर कर रखा ताकि दोनों के बीच कंपटीशन हो तो क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट हो और किसी तरह की शिकायत नहीं हो।
स्वास्थ्य प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव के अनुसार नगर निगम द्वारा एबीसी के जरिए इन आवारा कुत्तों की जनसंख्या को नियंत्रण करने की कवायद की जा रही है। दो अलग अलग कंपनियों के जरिए इन कुत्तों की नसबंदी वर्तमान में प्रभावी रूप से की जा रही है। हालाँकि आने वाले दिनों में इस अभियान का असर देखने को मिलेगा।
अभी पॉपुलेशन जो लगातार जो आप बता रहे हैं कि इंदौर शहर में जो पॉपुलेशन है वो करीब एक लाख से ऊपर की जनसंख्या है और इसकी जो एबीसी जो हम लोग काम करते हैं, एबीसी के तहत इनकी जो पॉपुलेशन को कंट्रोल करना, ये बहुत साइंटिफिक अप्रोच होती है और हमको सबको समझना चाहिए कि एक दो दिन या एक दो महीने या एक दो साल की बात नहीं है, इसको करीब पंद्रह से बीस साल लगेंगे टारगेट को अचीव करने में, क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर रहते हैं जिनके ऊपर हम लोगों को काम करना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है, एस ओ पी फॉलो करना पड़ता है, जो ए डब्ल्यू बी आई की गाइडलाइन है उसको फॉलो करना पड़ता है। और ये केवल हम ही नहीं बल्कि हमारे जो एनिमल वेलफेयर के फील्ड में काम करने वाली बहुत सारी एजेंसीज है यहाँ पर, जो है, जो कुछ एजेंसी ऐसी है जो रजिस्टर्ड है, कुछ एजेंसी ऐसी है जो रजिस्टर्ड नहीं है लेकिन एनिमल वेलफेयर के लिए काम करती है। तो हम लोग उनकी भी हम लोग टाइम टू टाइम मीटिंग बुलाते हैं और टाइम टू टाइम मीटिंग में उसकी जो गाइड जो उनके सजेशंस आते हैं उनको भी हम लोग इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल वो भी एनिमल वेलफेयर की बात करते हैं तो उनको भी हम लोग साथ में लेके चलते हैं। तो जो काम हम लोग जो इंदौर कर रहे हैं, करीब एक एजेंसी हमारे तीस चालीस डॉग पर डे करते हैं, यानी कि अस्सी डॉग पर डे हम लोग एबीसी का काम कर रहे हैं।
बता दें, शहर में लगभग एक लाख से ज्यादा कुत्ते हैं। इनकी संख्या पर नियंत्रण के लिए एबीसी के माध्यम से काम किया जा रहा है। एबीसी के एक साइंटिफिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से इनकी संख्या पर नियंत्रण किया जा सकता है। कंपनियों से काम कराने का मुख्य उद्देश्य दोनों के बीच प्रतिस्पर्धा होने से काम में गति मिलने की संभावनाएं रहती हैं। हालाँकि बताया जा रहा है कि इंदौर में ये काम लंबे समय से किया जा रहा है। वहीं देश के कई ऐसे बड़े शहर हैं जिनमें अब तक कार्रवाई शुरू ही नहीं की गई है। ऐसे में इंदौर में प्रभावी ढंग से ये काम किया जा रहा है।
प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में लगातार आवारा श्वानों का आतंक जारी है। इन आवारा श्वानों के आतंक और इनके हमलों का खामियाजा आम जनता को भुगतना पड़ता है। ऐसे में नगर निगम इंदौर द्वारा और स्थानीय प्रशासन द्वारा इन आवारा श्वानों की जनसंख्या पर नियंत्रण के लिए लगातार कदम उठाए जा रहे हैं। इंदौर नगर निगम के स्वास्थ्य प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन के अनुसार इन आवारा श्वानों की जनसंख्या पर नियंत्रण के लिए कदम उठाए जा रहे हैं, जिसके परिणाम आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। हालाँकि उन्होंने आम जनता से यह भी अपील की है कि इन आवारा श्वानों के बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए उनके द्वारा भी कदम उठाने की आवश्यकता है। कई बार आम जनता के बर्ताव के चलते यह आवारा श्वान घातक हमला भी कर देते हैं। ऐसे में इनके साथ सामान्य व्यवहार करने की आवश्यकता होती है ताकि वह आम इंसान पर हमला ना करे। वहीं इनकी जनसंख्या पर नियंत्रण के लिए लगातार कदम उठाए जा रहे हैं, वहीं कई अभियान भी चलाए जा रहे हैं ताकि आने वाले दिनों में इन आवारा श्वानों की जनसंख्या पर नियंत्रण पाया जा सके। तुषार कंचल, ETV Bharat, इंदौर।